नमस्कार। Glimpse of Indian history by doctor Mohan Lal Gupta में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं ऐतिहासिक धारावाहिक कैसे बना था पाकिस्तान। इस धारावाहिक में दिए गए तथ्य पूर्णतः ऐतिहासिक तथ्यों पर आधारित हैं। अब तक आप इस धारावाहिक की तीन कड़ियां देख चुके हैं। प्रस्तुत है चौथी कड़ी। पिछली कड़ी में हमने इस्लाम के राजनीतिक स्वरूप की चर्चा की थी कि किस प्रकार इस्लाम ने अपने जन्म के साथ ही सैनिक एवं राजनीतिक स्वरूप प्राप्त कर लिया था। हज़रत मुहम्मद के जीवनकाल में अरब के अधिकांश भूभाग पर इस्लाम का वर्चस्व हो गया। उनकी मृत्यु के बाद खलीफाओं के नेतृत्व में भी इस्लामी राज्य का तेजी से प्रसार हुआ। अरबवासियों ने संगठित होकर इस्लाम के प्रसार के साथ साथ राजनीतिक विजय का अभियान आरंभ किया। शीघ्र ही उन्होंने भूमध्यसागरीय देशों सीरिया, फिलीस्तीन, दमिश्क, साइप्रस, क्रीट, मिस्र आदि देशों पर अधिकार कर लिया। इसके बाद फारस को इस्लाम की अधीनता में लाया गया। इस समय तक अरब के मुसलमानों का जोश कुछ ठंडा पड़ने लगा। इस पर उत्तरी अफ्रीका के नव-मुस्लिमों ने अरबों को सहारा दिया और उन्होंने अरबों के साथ मिलकर स्पेन में प्रवेश किया। स्पेन तथा पुर्तगाल जीतने के बाद इस्लामी सेनाओं का नेतृत्व अरबों तथा उत्तरी अफ्रीका के नव-मुस्लिमों के पास नहीं रहा, अपितु स्पेन तथा पुर्तगाल के नव-मुसलमानों ने इस्लाम की यात्रा को आगे बढ़ाया। इनकी रगों में बेशक यूरोपियन रक्त था, किंतु अब उन्हें यूरोपियन रक्त से नहीं, अपितु केवल इस्लाम से मतलब रह गया था। यही कारण था कि स्पेन और पुर्तगाल के मुसलमानों ने अरबों तथा अफ्रीकी मुसलमानों के साथ मिलकर फ्रांस में प्रवेश किया। जब इस्लामी सेनाएं यूरोप को तेजी से निगलने को तत्पर हुई तो फ्रांसीसियों ने इस्लाम के प्रतिरोध के लिए स्वयं को प्रस्तुत किया। ईस्वी 732 में फ्रांसीसियों ने चार्ल्स मार्टेल के नेतृत्व में तुर्स के युद्ध में इस्लामी सेनाओं को परास्त कर पुनः स्पेन में धकेल दिया, जहां ईस्वी एक हज़ार चार सौ बानवे तक इस्लाम का शासन रहा। लगभग 760 वर्षों तक इस्लाम स्पेन पर शासन करता रहा, किंतु स्पेन के वे लोग जो ईसाई धर्म को नहीं छोड़ सके थे, उन्होंने मुसलमानों को स्पेन से निकालने का निश्चय किया। इसलिए ईस्वी एक हज़ार चार सौ बानवे में स्पेन में एक बड़ा खूनी संघर्ष हुआ। एक तरफ 760 सालों से स्पेन पर शासन कर रहे मुसलमान थे तो दूसरी तरफ अपने रक्त की शुद्धता एवं धर्म की शुद्धता को बचाने के लिए तत्पर स्पेन के मूल लोग थे। इस युद्ध में स्पेन के ईसाई लोग जीत गए। हजारों मुसलमान मौत के घाट उतार दिए गए। जो जीवित बचे उन्हें नावों में बैठाकर समुद्र में छोड़ दिया गया, जहां से वे अलग अलग देशों में घुस गए अथवा समुद्री तूफानों में फंसकर मर गए। इस प्रकार पंद्रहवीं शताब्दी ईस्वी में इस्लाम की यात्रा को यूरोप में बड़ा धक्का लगा और उन्हें फ्रांस की तरह स्पेन से भी हटना पड़ा।
स्पेन के मुसलमानों की दुर्दशा देखकर अरबों ने फिर से मोर्चा संभाला। अरब के मुसलमानों ने पूर्वी रोमन साम्राज्य की राजधानी कुस्तुनतुनिया पर भीषण आक्रमण किए, किंतु अरब के मुसलमान रोमन साम्राज्य को ध्वस्त नहीं कर सके। इस पर पंद्रहवीं सदी में ओटोमन तुर्कों ने कुस्तुनतुनिया पर भीषण हमला किया, जो कि रोमन साम्राज्य की पूर्वी राजधानी थी। तुर्कों ने कुस्तुनतुनिया को जलाकर राख कर दिया, उनके चर्चों को मस्जिदों में बदल दिया तथा हजारों रोमन रक्त के लोगों को पकड़कर बलपूर्वक मुसलमान बनाया। आगे चलकर रोमन रक्त के मुसलमान इस्लाम के ध्वजावाहक बन गए और उन्होंने अपने मूल रक्त के लोगों अर्थात रोमन लोगों का बड़ी बेरहमी से सहार किया। कुस्तुनतुनिया न केवल रोमन साम्राज्य के हाथों से निकल गया, अपितु वह ईसाइयों के हाथों से भी निकल गया। इन दो बातों के अतिरिक्त रोमन लोगों के लिए सबसे बुरी बात यह हुई थी कि अब इस्लाम रोमन साम्राज्य के पूर्वी द्वार को रोक कर बैठ गया। वह कभी भी समूचे रोमन साम्राज्य को निगल सकता था। ओटोमन तुर्कों द्वारा कुस्तुनतुनिया को इस्लामी तलवार के नीचे लाया देखकर अरब के मुसलमानों को एक बार फिर से जोश आया और उन्होंने आगे बढ़कर फारस को जीत लिया। कुछ ही समय बाद अरबों ने बुखारा और समरकंद पर अधिकार किया। इस प्रकार इस्लाम ने मध्य एशिया पर पूर्ण प्रभुत्व स्थापित किया। इसके बाद ईस्वी 712 में उन्होंने भारत के सिंध प्रदेश पर अधिकार किया। ईस्वी 750 में उन्होंने बगदाद को अपनी राजधानी बनाया। इस समय तक अरबवासियों का इस्लामी राज्य स्पेन से उत्तरी अफ्रीका होते हुए भारत के सिंध प्रदेश और चीन देश की सीमाओं तक फैल चुका था। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। अगली कड़ी में देखिए इस्लाम के विश्वव्यापी प्रसार के कारण। धन्यवाद। जय हिंद।